Subscribe to my channel Suraj Prakash for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि सोनी की तरफ से एक लेटेस्ट 8K TV जो कि अराउंड 5 अक्टूबर को आपको जो है लॉन्च होते हुए दिख जाएगा, जिसका नाम है Z8H 8K full array LED TV जो है इंडिया में लॉन्च होने वाली है। ये अराउंड जनवरी में ही जो है दोस्तों सीईएस में लॉन्च हो चुकी थी, लेकिन उसको पहुंचते पहुंचते because of the I think Covid के कारण भी कुछ डिले हो गया है, इतना टाइम इसको लग गया। 8K TV है फ्रेंड्स और बहीमा 85 इंच इसका साइज है। इसके डायमेंशन के बारे में मैं बात कर लेता हूं। ये है आपको दोस्तों पड़ता है 190 सेंटीमीटर इसकी विड्थ है, 110 जो है दोस्तों इसकी हाइट है और जो डेप्थ है दोस्तों वो आपको जो है 8.4 सेंटीमीटर देखने को मिल जाती है। दैट मींस ये काफी ज्यादा बड़ी टीवी है फ्रेंड्स। तो अगर आप इसको अपने अपार्टमेंट में ला रहे हैं सो मेक श्योर कि आपकी लिफ्ट जो है दोस्तों उसमें ये फिट बैठ सके, बिकॉज हो, क्योंकि ये तो सिर्फ टीवी का साइज है, जो बॉक्स का साइज रहता है ना दोस्तों वो उससे और भी ज्यादा बड़ा रहता है। मैं आपको बताता हूं, मैंने 55 इंच की मेरे कॉलेज में टीवी लग रही थी, वो मैंने देखी थी, तो उसका बॉक्स इतना ज्यादा बड़ा था दोस्तों कि पूछिए मत। टीवी तो छोटी थी 55 इंच की, लेकिन उसका बॉक्स ही इतना ज्यादा बड़ा था। तो विद बॉक्स जो होता है दोस्तों इसकी लॉजिस्टिक्स जो है काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगी। सो मेक श्योर कि आप जहां कहीं भी इंस्टॉल कर रहे हैं वहां पे जो हो उतनी प्रीमियम स्पेस आपको अवेलेबल हो। बात करते हैं इसके कुछ और फीचर्स की, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी Sony X wide angle technology. यानी एक तो टीवी इतनी बड़ी है और उन लोगों से उन लोगों ने जो है पहले ही इसमें एक्स वाइड एंगल टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पे दी हुई है, यानी आप थोड़ा भी एंगल थोड़ा ऑफसेट बैठे तो भी आपको जो है दोस्तों फुल्ली वो स्क्रीन जो है कलरफुल दिखेगी। बात करते हैं साउंड की, तो सोनी अकॉस्टिक्स मल्टी ऑडियो का सपोर्ट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ट्वीकर्स जो हैं दोस्तों साइड की फ्रेम में यहाँ पे लगे हुए हैं। HDMI 2.1 का सपोर्ट है, यानी Xbox X हुआ, PS5 हुआ, जो भी मॉडल कंसोल्स हैं दोस्तों वो जो है आप इजीली इसमें प्ले कर सकते हैं। 8K TV है दोस्तों, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको जो है अपस्केलिंग का फीचर मिलता है from full HD to 8K, from 2K, from 4K to 8K, तो यानी सारे जो है आप लोगों को अपस्केलिंग फीचर देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं इसके कुछ और कुछ फीचर्स के बारे में, तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि Google Assistant, totally Android TV है, Apple AirPlay, Apple HomeKit, यानी सब ए टू जेड सपोर्ट जो है दोस्तों चीजें आपकी यहाँ पे करेंगी। प्राइसिंग की जहां तक मैंने लीक्स पढ़ी है दोस्तों, इसकी प्राइसिंग लगभग जो है 6 लाख तक ऑन पेपर हो सकती है। एंड आपको मालूम ही है कि सोनी के प्रोडक्ट ऑन पेपर ही हमेशा महंगे होते हैं, लेकिन जब वो मार्केट में आते हैं तब वो थोड़े सस्ते होते हैं। सोनी X1 अल्टीमेट चिप जो है दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, उनकी काफी जो प्रीमियम टीवीज है वहां पे भी जो है आपको दोस्तों सेम ओलेड टीवी देखने को मिल जाती है। और फुल अरे एलईडी दोस्तों यहाँ पे ये टीवी है, तो यानी कॉन्ट्रास्ट आपको जो है एकदम भयानक और एक अच्छा देखने को मिलने वाला है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। सोनी की बिल्डिंग टेक्नोलॉजी है, ट्राइमिनस डिस्प्ले, वो जो है आपको देखने को यहाँ पे और मिल जाएगी। बात करते हैं इसके कुछ और स्पेसिफिकेशंस, फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में।
सबसे जरूरी वेट के बारे में मैं बात करता हूं दोस्तों, तो वेट अराउंड जो है आपका पैंसठ से सत्तर किलो में जो है पैकेज विद कार्टन जो है दोस्तों 81 किलो का जो है वेट आपका यहाँ पे पड़ने वाला है। और स्क्रीन साइज दोस्तों यहाँ पे 81 इंच यानी जो है 215 सेंटीमीटर आपको देखने को मिल जाएगी। कनेक्टिविटी दोस्तों एकदम बढ़िया आपको दी गई है, फुल्ली वाईफाई जो है आपको यहाँ पे मिलता है, ईथरनेट इनपुट आपको नीचे से एक पोर्ट मिल जाता है, ब्लूटूथ 4.2 का सपोर्ट है और सारे जो पोर्ट्स हैं दोस्तों आपको यहाँ पे वो देखने को मिल जाती है। HDMI 2.1 में आपको क्या देखने को मिलेगा, 4K at 120, 8K at 60 आपको जो है सपोर्ट देखने को मिलेगा। EARC और ARC का जो है दोनों यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बात करते हैं कुछ और चीजों की, तो पोर्ट्स की, तो यहाँ पे जो है दोस्तों भरमार आपको देखने को मिलती है। ये दोस्तों LCD पैनल है, but it is direct full L A array LED जो है ये पैनल आपको देखने को मिलता है। लोकल डिमिंग जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। कलर इनहेंसमेंट इन लोगों ने दोस्तों काफी किए हुए हैं, यानी कलर के मामले में तो कोई भी चीज दोस्तों इसमें कमी नहीं है। और दोस्तों मैं बता दूं 85 इंच इतना ज्यादा बड़ा होता है, सो मेक श्योर कि आपका जिस रूम में आप इसको रख रहे हैं that is at least 20 feets, तो मतलब वो जो है तभी इसकी जो चीजें काम करेगी, नहीं तो आप इसके पास में बैठ गए तो आपको जो है इसमें चीजें फटी फटी दिखने लग जाएंगी। और दोस्तों मानिए कुछ ज्यादा ही फटी दिख जाएंगी, बिकॉज 8K TV है, ये इसी में हिसाब से बनाई गई है कि लोग जो है इसे काफी ज्यादा बड़े हॉल में देखेंगे। सो, अगर आप छोटे से अपार्टमेंट के लिए दोस्तों इसको ले रहे हैं सो आप जो है इसको स्किप कर दीजिए। ऑडियो की बात करें तो काफी ज्यादा पावरफुल ऑडियो आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। आप मान के चलिए यहाँ पे लगभग जो है 60 वॉट का जो है आपको आउटपुट देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे ख्याल से बड़े रूम के लिए कम है, लेकिन ठीक है थोड़े छोटे रूम के लिए चल जाएगा। लेकिन छोटे रूम में ये टीवी रखेगा कौन। दो मिड रेंज स्पीकर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, सबवूफर्स आपको दो मिल जाते हैं, ट्विकर्स आपको दो देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। डीटीएस, अ, डिजिटल साउंड आपको जो है देखने को मिल जाता है। सिक्सटीन जीबी ऑन बोर्ड स्टोरेज है। रैम का दोस्तों इन लोगों ने जो है यहाँ पे कुछ अता पता लिखा नहीं है, but that should be around two GB और थ्री जीबी एज इस रेंज में जो है ये यूजुअली मिलता है। आपका क्या मानना है दोस्तों इस टीवी के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। Thank you, have a nice day.